Hi dear friends, उम्मीद है आप अच्छे होंगे। आज मेरे साथ में मिर्ज़ा है नए ब्लॉग में। स्पेशलिटी क्या है इस ब्लॉग की? स्पेशलिटी ये है कि आप देखिए इसके कान बैठ गए हैं। अगर आप पिछले वीडियो को देखेंगे तो उसमें इसके दोनों कान बिल्कुल प्रॉपर खड़े थे लाइक this, और अब जनाब के कान बिल्कुल बैठ गए थे। रीज़न क्या है? क्या इसके कान दोबारा से खड़े होंगे या नहीं होंगे? क्या मुझे इसके लिए वरी करना चाहिए? क्या आपको अपने डॉग के लिए वरी करना चाहिए या नहीं? ये सब चीज़ मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ इस वीडियो में। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। अगर आपके पास में कोई डॉग है जिसके कान खड़े होने चाहिए और वो कान खड़े नहीं हो रहे तो रीज़न भी बताऊंगा, सोल्यूशन भी बताऊंगा। मैं baadal bhandaari हूँ और पिछले 27 साल से डॉग्स ब्रीड कर रहा हूँ और मैं बिहेवियरिस्ट हूँ। ये जो मिर्ज़ा भाई साहब है, कुछ दिन पहले ये बीमार हो गए थे, लूज मोशन लग गए थे जनाब को, जिसकी वजह से बहुत सारी वीकनेस आ गई। वीकनेस आने का रीज़न होता है एक तो बॉडी के जो इलेक्ट्रल है वो बहुत ज़्यादा लूज होता है, इलेक्ट्रोलाइट्स जो इंपॉर्टेंट है वो लूज होते हैं, वेस्ट होते हैं। उसके अलावा वीकनेस आ जाती है जब वो इलेक्ट्रोलाइट्स जाएंगे बॉडी से। तो जो वीकनेस है वो कहाँ दिखेगी? वो उसकी नसों में दिखेगी, उसके चलने फिरने में वीकनेस दिखाई देगी। उसके कान जो है, कान भी नसों ने खड़े करने हैं, उसके बीच में कोई बोन तो है नहीं, कान तो नसों ने खड़े करने हैं, तो वीकनेस ईयर्स पे भी दिखाई देती है। एक रीज़न ये है कि वो बीमार हो गया था। दूसरा रीज़न जो बहुत इंपॉर्टेंट वो ये कि जब हमारे पास में घर में दो डॉग होते हैं तो बहुत बारी होता है, बड़ा डॉग अगर है जिसके कान खड़े हैं, या लैब्राडोर या गोल्डन रिट्रीवर या रॉटवीलर, कोई भी एबीसी ब्रीड हो सकती है। दूसरा अगर german shepherd जैसी ब्रीड है जिसके कान खड़े होने चाहिए, तो वो जब खेलते हैं आपस में तो एक दूसरे को बहुत बुरी तरह से स्नैच करते हैं, पकड़ते हैं। कभी मिर्ज़ा को पैब्लो यहाँ से पकड़ता है, कभी यहाँ से पकड़ता है, कभी टांग से पकड़ता है। टांग बाजू से पकड़े तो कोई इश्यू नहीं है, लेकिन जब वो इसको ईयर से पकड़ेगा बच्चे को, तो इसके कानों पे कितना प्रेशर वो डाल देगा उसको पता नहीं। वो भी बच्चा है, वो बेजुबान है, वो भी बच्चा है। हम उसे क्या ब्लेम करें, हम उसे क्या समझाएं उस चीज़ के लिए कि बेटा आपको ये करना है या नहीं करना। तो अगर ऐसी सिचुएशन हो गई है तो डेफिनेटली आपको बहुत इंपॉर्टेंट वाला सीरियसली इस चीज़ को लेना चाहिए। अगर आप इसे सीरियसली नहीं लेंगे तो आपके बच्चे के कान शायद पूरी ज़िंदगी खड़े ना हो, आप चाहे उसका कुछ भी ट्रीटमेंट कर लें। मैक्सिमम कान खड़े होने की जो एज है german shepherd डॉग की वो 5 मंथ्स है। अगर आपके बच्चे के 5 महीने की एज तक कान खड़े हो गए तो बेस्ट है, अगर नहीं हुए तो फिर उसके बाद में उसके 90+% चांसेस है कि डॉग के कान खड़े नहीं होंगे। चाहे आप टेपिंग करें, चाहे कुछ भी दें, चाहे दुनिया जहान की best of the best medicine दे दें, क्योंकि ये सब कुछ जो है वो नेचर के हाथ में है, भगवान के हाथ में, साईं के हाथ में। सो मुझे करना क्या है इस सिचुएशन में? मुझे सबसे पहले तो ये देखना है कि अब इसकी फिटनेस का ख्याल रखना है कि ये बार बार बीमार ना हो, फिर से वीकनेस ना आए, एक चीज़। दूसरा, इसकी जो हेल्थ टॉनिक्स हैं वो मुझे ऐड करने हैं। मुझे इसकी डाइट में एक बहुत अच्छी क्वालिटी का कैल्शियम ऐड करना। मैं कैल्सी कार्ट ऐड कर रहा हूँ इसको। पहले भी हम कैल्सी कार्ट ही दे रहे थे, अभी फिर से मैं इसे कैल्सीकाट ही दूंगा। अब जैसे मिर्ज़ा है, इसको मैं 3 to 4 times मुझे कैल्शियम देना पड़ेगा, एक चीज़। दूसरा, इसके लिए नर्वाइन सिरप बहुत ज़रूरी है, कुछ नर्वाइन टॉनिक देना पड़ेगा, वो कोई भी हो सकता है, वो डिपेंड करेगा आप कहाँ रहते हैं, आपके डॉग की एज क्या है, उसका बॉडी वेट कितना है, क्या आप उसे नर्वाइन जो आप देना चाह रहे हैं वो सिरप फॉर्म में अवेलेबल है या नहीं। सो बहुत सारी चीज़ें उसके लिए रिस्पॉन्सिबल रहेंगी। विटामिन D3 भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और इन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसको बैलेंस फूड देना। बैलेंस फूड में डेफिनेटली मैं इसे बॉइल्ड एग दे सकता हूँ। और अब मैं अगर एग की बात करूँ और मैं सोचूं कि मैं मेरे पास में अगर पैसे हों तो मैं मिर्ज़ा को 10 एग खिला दूं एक दिन में या 15 एग खिला दूं, तो वो गलत है। उस बच्चे की रिक्वायरमेंट कितनी है प्रोटीन की, उस बच्चे की कैल्शियम की कितनी रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंगली मुझे उसे डोज देनी है। अगर मैं इसे एक्सेस दूंगा, ये एक एग्जाम्पल दे रहा था भाई, किसी के लिए भी एग्जाम्पल दे रहा था। अगर हमारे पास में हम सोचें कि पैसे हम ज़्यादा कुछ खिला देंगे, भाई देना तो उतना पड़ेगा जो बॉडी डाइजेस्ट भी कर ले। ज़्यादा अंडे दोगे तो लिवर उड़ जाएगा, ख़राब हो जाएगा, ऑफ फीड हो जाएगा डॉग, यूरिन येलो करने लग जाएगा, और भी बड़ी सारी प्रॉब्लम्स आ जाएंगी। सो बैलेंस फूड देना एक चीज़, नर्वाइन टॉनिक, कैल्शियम और बाकी चीज़ों का कॉम्बिनेशन देना दूसरी चीज़, और जो सबसे इंपॉर्टेंट वो ये, मुझे अपने इस डॉग को दूसरे डॉग से सेपरेट करना पड़ेगा कुछ दिन के लिए, कम से कम तब तक के लिए जब तक इसके कान अच्छे से खड़े नहीं हो जाते। मींस अगर ये वैसे इकट्ठे हैं कोई इशू नहीं है, लेकिन जब मेरा डॉग एक डॉग दूसरे के साथ खेलने लगा तो मुझे उससे बचाना पड़ेगा। जैसे इसके कान बैठ रहे हैं तो मुझे इसे उससे बचाना पड़ेगा, क्योंकि अगर उसने फिर से इसे एकदम से पकड़ के स्नैच किया, कान से पकड़ के खींच दिया, मैंने ऑब्जर्व किया बहुत बारी, पैब्लो इसको कान से पकड़ के खेलते हुए खींच देता है, तो बहुत मुमकिन है कि बारीक नसें हैं कानों की और वो टूट जाएं। एक बारी नसें टूट गई तो उसे मैं क्या दुनिया में कोई भी नहीं सीधा कर सकेगा, कोई भी नहीं कान को खड़ा कर पाएगा। तो अगर आपके बच्चे के कान खड़े नहीं हैं तो या वो बैठ गए हैं, कभी एक कान बैठ जाता है कभी दूसरा बैठ जाता है, वो एक नॉर्मल चीज़ है। लेकिन अगर वो बार बार प्रॉब्लम आ रही है या आपको लग रहा है उसकी एज हो रही है, जैसे I am worried for him क्योंकि ये 3.75 महीने का हो गया और मैक्सिमम इसके पास में अब 40 डेज हैं कान खड़े करने के लिए। अगर 40 डेज में कान नहीं खड़े हुए मिर्जा के तो कभी भी कान खड़े नहीं होंगे, एक चीज़। और मुझे जेन्युइनली कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा के कान खड़े हुए या नहीं, लेकिन एक वो होता है ना डॉग की ब्यूटी ख़राब हो जाती है, वो चीज़ का फ़र्क पड़ता है। मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे बच्चे के कान खड़े हैं तो भी मेरा ही है, अगर बैठ जाएंगे बैठे रह जाएंगे तो भी मेरा ही है। लेकिन डेफिनेटली इस चीज़ को बहुत सीरियसली लेना, because हम पेट पेरेंट है, हमारा फ़र्ज़ बनता है अपने बच्चों को बेस्ट ऑफ the best cheese provide करना। अगर आपको लगता है आपने बहुत सारी ट्रीटमेंट करवा ली अपने डॉग की लेकिन उसके कान प्रॉपर खड़े नहीं हो रहे और वो अभी ग्रोइंग एज से गुजर रहा है, तो आप मेरे से अगर हेल्प लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली नीचे दिए गए लिंक को क्लिक कीजिए, अपनी अपॉइंटमेंट बुक कीजिए, ताकि मैं आपको एक प्रॉपर हेल्प कर सकूं। आपके फर बेबी की कैसे हम इंप्रूवमेंट कर सकते हैं वो बहुत मैटर करेगा।
बैलेंस फूड बहुत इंपॉर्टेंट है, बैलेंस फीड सप्लीमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इसके कान खड़े हो जाएंगे तो भी आप ही के सामने वीडियोस इसके आते रहेंगे, अगर कान नहीं खड़े होंगे तो भी मैं स्पेशल वीडियो बना के दिखाऊंगा कि इसके कान खड़े हो गए, कितने दिन पे खड़े हुए वो भी बताऊंगा, अगर कान नहीं खड़े हुए तो भी मैं बताऊंगा। I hope ये जो वीडियो बनाया ये आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। और डेफिनेटली अगर आपके पास में दो डॉग हैं और आपको लग रहा है कि टाइम गुजरता जा रहा है बच्चे का, तो आप दोनों डॉग्स को सेपरेट कर दो कुछ दिन के लिए, स्पेशली खेलने के टाइम पे उनको एक दूसरे के कानों को मत खींचने देना। ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आप अपने फर बेबी से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक वीडियो को मिस नहीं करने देना चाहेंगे। साईं दया करेंगे मुझ पे, आप पे, सारी दुनिया के फर बेबीज पे। Thank you so much, love you all, bye bye, God bless.
Your friends forever.